sham ke samay भूलकर किसी को ना दें ये चीजें, माता लक्ष्मी हो जाती हैं नाराज और बरकत हो जाती है खत्म। sham ke samay घर का मुख्य द्वार हमेशा खोलकर रखना चाहिए और भूलकर भी इस समय किसी को धन नहीं dena chahie. दरअसल sham ke samay माता लक्ष्मी का घर पर आगमन होता है और ऐसे में किसी और को धन देना लक्ष्मी को विदा करने के समान माना जाता है। इसलिए भूलकर भी sham ke samay धन का लेन देन नहीं करना चाहिए। sham ke samay भूलकर भी किसी को घर की झाड़ू नहीं देनी चाहिए, क्योंकि झाड़ू का संबंध माता लक्ष्मी से माना जाता है। साथ ही ध्यान रखना चाहिए कि sham ke samay घर में झाड़ू भी नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से घर का धन बाहर चला जाता है। धार्मिक मान्यता है कि sham ke samay झाड़ू देने या घर में झाड़ू लगाने से माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि sham ke samay दूध भी किसी को नहीं dena chahie, क्योंकि दूध और दही का संबंध भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और शुक्र ग्रह से है। इसलिए sham ke samay दूध और दही को देना निषेध बताया गया है। धार्मिक मान्यता है कि sham ke samay दूध और दही किसी और को देने से घर की बरकत चली जाती है और घर में सुख शांति भी खत्म हो जाती है। गुरुवार की शाम को भूलकर भी किसी को हल्दी नहीं dena chahie, क्योंकि हल्दी का संबंध गुरु ग्रह है। sham ke samay हल्दी का दान करने से गुरु कमजोर होता है और आपके धन और वैभव में कमी आती है। कुंडली में अगर गुरु की स्थिति मजबूत होती है तो जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती है और ज्ञान व लाभ में वृद्धि होती है। sham ke samay भूलकर भी प्याज और लहसुन नहीं dena chahie, क्योंकि इनका संबंध केतु ग्रह से माना गया है। केतु का संबंध जादू टोना और ऊपरी ताकतों से भी होता है। इसलिए भूलकर भी sham ke samay प्याज लहसुन देना अच्छा शगुन नहीं माना गया है। sham ke samay नमक और सुई भी नहीं देनी चाहिए। नमक और सुई घर की महत्वपूर्ण चीज़ों में से एक है, इसलिए ध्यान रखें कि अगर कोई पड़ोसी आपसे sham ke samay नमक या सुई लेने आए तो उनको साफ मना कर दें। ऐसा करने से घर के सदस्यों की तरक्की नहीं होती और जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है।